So hello guys, so welcome back to my channel. So guys, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Net metering क्या होती है। देखो, जब भी आप सोलर लगवाते हो तो सोलर जो ऑन ग्रिड आप लगवाते हो तो उसमें Net metering बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Net metering होती क्या है उसके बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा, तो बने रहिए इसी तरह मेरे चैनल पे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। तो जैसे कि आपको पता है कि जो ऑन ग्रिड होता है, जो कि हमारा ग्रिड यानी कि जो बिजली होती है सरकारी बिजली, उससे कनेक्ट होता है। तो आपको पता है सोलर जो काम करेगा धूप के साथ ही काम करेगा, दिन में ये काम करता है। अगर मतलब धुंध भी होती है तब भी ये काम करता है, लेकिन उसकी प्रोडक्शन कम होती है। तो दिन में हम सोलर से एनर्जी लेते हैं, हमारे घर में जो बिजली यूज़ होती है दिन में सोलर से होती है, और रात को हम जो है वो ग्रिड से लेते हैं। तो उसी के लेन देन को बोलते हैं Net metering. ये जो चीज़ मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है सोलर इन्वर्टर, जो कि सोलर की हमारी टोटल प्रोडक्शन को काउंट करता है। लेकिन अब तक इसमें कितनी प्रोडक्शन बनाई है, पर डे की कितनी है, आ, मतलब इसने हर महीने की, वो प्रॉपर उसको आपको पता है कि ये वाईफाई से भी कनेक्ट हो जाता है। ये देखिए, मतलब कि सोलर इन्वर्टर जो आपका होता है वो आपके सोलर की टोटल प्रोडक्शन को कैलकुलेट करता है कि आपने कितनी आज की यूनिट बनाई, पूरे मंथ की कितनी है। देखिए आज की यूनिट है एक बजे दोपहर के सिक्स टू सेवन एट, यानी कि सिक्स पॉइंट टू इसने यूनिट बना दी है। टोटल अब तक की प्रोडक्शन थ्री सिक्स फोर जीरो। अब बात करते हैं हम Net metering की। देखो, दिन में हम सोलर से लेते हैं जितनी घर में यूज़ हो रही है यूज़, बाकी के एक्सपोर्ट करता है, और रात में हम गवर्नमेंट से लेते हैं। तो उसी चीज़ को बोलते हैं Net metering. तो इसके लिए तीन चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है जहाँ से हमें कैलकुलेशन का पता लगता है। एक हो गया सोलर इन्वर्टर, जो कि इन्वर्टर की टोटल प्रोडक्शन को बताता है, जैसे आज की प्रोडक्शन अब तक की, जब जब से ये इंस्टॉल करा तब से अब तक की इसकी प्रोडक्शन। नेक्स्ट आता है ये ब्लू वाला मीटर, जो कि सेकंड नंबर के पे है। इसमें क्या होता है, जैसे मान लो अभी इस महीने है आपकी एक हज़ार और सोलर ने बनाई छः सौ, तो ये छः सौ ऐड करके सोलह सौ ही वही रीडिंग कैलकुलेट करेगा। सिंपल तौर पर आप ये मान लीजिए कि ये टोटल इन्वर्टर की जो भी प्रोडक्शन है, मतलब जो हमारे सोलर की जो भी प्रोडक्शन है उसको कैलकुलेट करता है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास भी कोई प्रूफ होना चाहिए ना, तो इसलिए उन्होंने ये मीटर लगाया होता है कि जैसे मान लो आपकी इस महीने चार सौ हुई, आपकी टोटल करंट रीडिंग हज़ार है तो चौदह सौ हो जाएगी, अगले महीने फिर पाँच सौ हुई तो उन्नीस सौ हो जाएगी। ये वो चीज़ कैलकुलेट करता है। और थर्ड वन आ गया आपका ये Net meter, जो कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों को कैलकुलेट करके जो नेट आपकी बच गई, जो हमने दिन में एक्सपोर्ट करी, रात में जो इंपोर्ट करी, उस चीज़ को दर्शाता है। तो चलिए फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने ये चेक करना है और कैसे आइडेंटिफाई करना है। तो ये जो ये जो मीटर आप देख रहे हो ये है पंजाब का बाई डायरेक्शन मीटर, जो कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट दोनों को कैलकुलेट करता है। इंपोर्ट आपकी कितनी है, एक्सपोर्ट कितनी है, उसके बाद नेट आप ये देखिए टाइम आपका बता रहा है दो बज के पैंतीस मिनट। ये आपका सीरियल नंबर है मेरे मीटर का। ये है इम्पोर्ट टू वन एट वन, ये इम्पोर्ट है, ठीक है जी। इसके बाद एक्सपोर्ट आता है, पंजाब में पहले इंपोर्ट आता है देन एक्सपोर्ट आता है। टू टू एट फोर ये एक्सपोर्ट है। ये एक्सपोर्ट अगर आपको ये नहीं पता लग रहा कि आपकी इंपोर्ट कैसे है एक्सपोर्ट कैसे है, तो आप रात का रात की रीडिंग का पता कर सकते हो। आपको पता लग जाएगा कि रात की रीडिंग में कितना डिफरेंस है, क्योंकि रात को आपकी इंपोर्ट ही होगी, एक्सपोर्ट तो होगी नहीं।
तो इसलिए अगर आपको ये कन्फ्यूज़न है, क्योंकि ये मैं पंजाब का बता रहा हूँ, हो सकता है अलग स्टेट का अलग सिनेरियो हो, तो अगर आपको इसमें थोड़ी कन्फ्यूज़न होगी तो आप क्या करना कि रात की रीडिंग का एक बारी कंफर्म कर लेना, तो उससे आपको पता लग जाएगा इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का। लेकिन पंजाब में पहले इंपोर्ट देन एक्सपोर्ट, ये मेरी नेट बच गई है 102 गवर्नमेंट के पास पेंडिंग। तो अब मैं आपको पूरा क्लियर बताता हूँ कि देखो हमारे इन्वर्टर ने वो जो टोटल प्रोडक्शन करी है 3640, लेकिन हमारी एक्सपोर्ट है 2284। वो कैसे? क्योंकि बाकी जो बची वो हमने दिन में यूज़ करी, क्योंकि हम जितनी यूज़ करेंगे उसके बाद ही एक्सपोर्ट करेंगे। उसके बाद रात को जो भी हमने इंपोर्ट करी, मीन्स जब भी सोलर काम नहीं करा या रात को जब भी हमने इंपोर्ट करी, उन दोनों को लेस करके मेरा 102 बैलेंस बचा है। तो ऑन ग्रिड में Net metering बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी मेरे को पता है कि मेरी 102 यूनिट अभी भी पेंडिंग है, तो उसको मैं यूटिलाइज़ करूँगा। और सोलर की बहुत बेनिफिट है, मेरे तकरीबन तकरीबन 11 महीने कंप्लीट होने वाले हैं, तो इसने 3640 टोटल यूनिट मेरे को बना के दी हैं, जिसमें से मैंने इतनी यूज़ कर ली है, अभी मेरी 102 अभी पेंडिंग है। तो देखो आने वाला टाइम इलेक्ट्रिक है, आपके व्हीकल इलेक्ट्रिक आने लग गए हैं, हर चीज़ बिजली से ही है, बिजली के बिना कुछ भी नहीं है। तो अगर आपके घर में सोलर होगा आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होगी बिजली की। और ये जो है बिना बैटरी के वाला है, मीन्स ऑन ग्रिड में कोई बैटरी की ज़रूरत नहीं होती, आप बैकअप के लिए इन्वर्टर रख लीजिए। जब भी आपका सोलर एक्स्ट्रा बना रहा है वो एक्सपोर्ट करेगा, जब आपको ज़रूरत होगी वो आप इंपोर्ट करेंगे। इसमें आपको कोई टेंशन नहीं है कि भाई मैंने मेरे इसमें एक एसी चलेगा, 10 एसी चलेंगे। आप जैसे चला रहे हो वैसे चलाइए, कोई आपको एक्स्ट्रा वायरिंग की भी ज़रूरत नहीं है। तो ऑन ग्रिड के बहुत सारे बेनिफिट हैं। पंजाब में हमारी जो यूनिट बच जाती है उसका गवर्नमेंट कुछ नहीं देती है, और ये अक्टूबर सितंबर अक्टूबर एंड में ये हमारा बैलेंस क्लोज हो जाता है। मीन्स हमारी जो बच गई यूनिट उसका कुछ नहीं देगी, अगर हमने एक्स्ट्रा यूज़ करी तो उसका हमें पेमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन अदर स्टेट में क्या होता है कि आपको गवर्नमेंट यूनिट जो भी आपकी बचती है उनके बदले में आपको अमाउंट पे जो भी वो पेमेंट करती है, तो वो क्या होता है, वो आपका एज़ पर जो भी आपका यूनिट का चार्ज या टैरिफ होता है उसके अकॉर्डिंग आपको पेमेंट मिलती है। तो ये था छोटा छोटा सा वीडियो जो कि मैंने आपको Net metering का बताया। मैंने 3 किलो वाट ऑन ग्रिड लगवा रखा है, 1.5 लाख इसकी मैंने कॉस्ट दी थी, जो कि पंजाब में तकरीबन तकरीबन बहुत ज़्यादा है। बाकी स्टेट में आपकी 1 लाख से भी स्टार्ट हो जाता है आपको सब्सिडी हटा के। अभी तक मेरे को इसका कोई बिल नहीं आया, लेकिन मेरे को जो बिल आएगा नॉर्मल रेंट ही आएगा 250 या 300 के बीच में। जब भी आएगा मैं आपके साथ शेयर करूँगा। मैंने कंफर्म करा था ये बिजली वालों से, तो उन्होंने बोला कि आपको 1 साल का इकट्ठा देंगे, क्योंकि हमारे यहाँ एम्प्लॉय की शॉर्टेज चली है। तो आपको पता ही है पंजाब में तो कैसा है माहौल है। तो ये था बायोडायरेक्शन, जिसको कि Net metering भी कहा जाता है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ऐसी और भी वीडियो सोलर के रिलेटेड मैं इंटरेस्टिंग लेके आता रहूँ। मेरे इस चैनल पे आपको सोलर की मैक्सिमम प्रोडक्शन पर डे की, महीने की महीने की प्रोडक्शन, हर महीने में कितना ये यूनिट बनाता है, सारी वीडियो मैंने डाल रखी है। अगर आपके मतलब की होगी तो प्लीज़ ज़रूर देखना। So thank you so much, keep subscribe, stay tune.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.